नमस्कार, मैं Sunita KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए प्रेमचंद्र जी द्वारा रचित कहानी do bhai. प्रातःकाल सूर्य की सुहावनी सुनहरी धूप में कलावती अपने दोनों बेटों को जांघों पर बैठा दूध और रोटी खिला रही थी। केदार बड़ा था और माधव छोटा। दोनों मुंह में कौर लिए कई पग उछल कूद कर फिर जांघों पर आ बैठते और अपनी तोतली बातों में बातों से माँ का दिल बहलाते। माँ उन्हें पुचकार कर बुलाती और बड़े बड़े कौर खिलाती। उसके हृदय में प्रेम की उमंग थी और नेत्रों में गर्व की झलक। दोनों भाई बड़े हुए, साथ साथ गले में बाहें डाले खेलते थे। केदार की बुद्धि चुस्त थी और माधव का शरीर। दोनों में इतना स्नेह था कि साथ साथ पाठशाला जाते, साथ साथ खाते और साथ ही साथ रहते थे। दोनों भाइयों का ब्याह हुआ। केदार की वधू चंपा अमित भाषिणी और चंचला थी और माधव की वधू श्यामा सांवली सलोनी रूप राशि की खान, बड़ी ही मृदु भाषिणी और बड़ी ही सुशीला और शांत स्वभाव। केदार चंपा पर मोहे और माधव श्यामा पर रीझे, परंतु कलावती का मन किसी से न मिला। वह दोनों से प्रसन्न और दोनों से अप्रसन्न थी। उसकी शिक्षा दीक्षा का बहुत अंश इस व्यर्थ के प्रयत्न में व्यय होता था कि चंपा अपनी कार्यकुशलता का एक भाग श्यामा के शांत स्वभाव से बदल ले। दोनों भाई संतानवान हुए। हरा भरा वृक्ष खूब फैला और फलों से लद गया। कुत्सित वृक्ष में केवल एक फल दृष्टिगोचर हुआ, वह भी कुछ पीला सा मुरझाया हुआ, किंतु दोनों अप्रसन्न थे। माधव की धन संपत्ति की लालसा थी और केदार को संतान की अभिलाषा। भाग्य की इस कूटनीति ने शनैः शनैः द्वेष का रूप धारण किया, जो स्वाभाविक ही था। श्यामा अपने लड़कों को संवारने सुधारने में लगी रहती, उसे सिर उठाने की फुर्सत नहीं मिलती और बेचारी चंपा को चूल्हे में जलना और चक्की में पिसना पड़ता। यह अनीति कभी-कभी कटु शब्दों में निकल जाती। श्यामा सुनती, कुड़ती और चुपचाप सह लेती, परंतु उसकी यह सहनशीलता चंपा के क्रोध को शांत करने के बदले और बढ़ाती, यहाँ तक कि प्याला लबालब भर गया। हिरन भागने की राह न पाकर शिकारी की तरफ लपका। चंपा और श्यामा समकोण बनाने वाली रेखाओं की भांति अलग हो गई। उस दिन एक ही घर में दो चूल्हे जले, परंतु भाइयों ने दाने की सूरत न देखी और कलावती सारे दिन रोती रही।
कई वर्ष बीत गए। दोनों भाई जो किसी समय एक पालथी पर बैठते थे और एक ही थाली में खाते थे और एक ही छाती से दूध पीते थे, उन्हें अब एक घर में एक गांव में रहना भी कठिन हो गया। परंतु कुल की साख में बट्टा न लगे, इसलिए ईर्ष्या और द्वेष की धधकी हुई आग को राख के नीचे दबाने की व्यर्थ चेष्टा की जाती थी। उन लोगों में अब भातृ स्नेह तो था नहीं, केवल भाई के नाम की लाज थी। माँ भी जीवित थी, पर दोनों बेटों का वैमनस्य देखकर आंसू बहाया करती। हृदय में प्रेम था, पर नेत्रों में अभिमान न था। कुसुम वही था, परंतु अब छटा न थी। दोनों भाई जब लड़के थे तब एक को रोते देखकर दूसरा भी रोने लगता था। तब वह नादान, बेसमझ और भोले थे। आज एक को रोते हुए देख दूसरा हंसता और तालियां बजाता, क्योंकि अब वह समझदार और बुद्धिमान जो हो गए थे। जब उन्हें अपने पराये की पहचान न थी, उस समय यदि कोई छेड़ छेड़ने के लिए एक को अपने साथ ले जाने की धमकी देता तो दूसरा जमीन पर लौट जाता, उस आदमी का कुर्ता पकड़ लेता। अब यदि एक भाई को मृत्यु भी आ धमकाती तो दूसरे के नेत्रों में आंसू न आते। अब उन्हें अपने पराये की पहचान हो गई थी। बेचारे माधव की दशा शोचनीय थी। खर्च अधिक था और आमदनी कम, उस पर कुल मर्यादा का निर्वाह। हृदय चाहे रोए पर होंठ हंसते रहें, हृदय चाहे मलिन हो पर कपड़े मैले ना हो। चार पुत्र थे और चार पुत्रियां और आवश्यक वस्तुएं मोतियों के मूल। कुछ पाइयों की जमींदारी कहाँ तक संभालती। लड़कों का ब्याह अपने वश की बात थी, पर लड़कियों का विवाह कैसे टल सकता था। दो पाई जमीन पहली कन्या के विवाह में भेंट हो गई, उस पर भी बाराती बिना भात खाए आंगन से उठ गए। शेष दूसरी कन्या के विवाह में निकल गए। साल भर बाद तीसरी लड़की का विवाह हुआ, जिसमें पेड़ पत्ते भी ना बचे। हाँ, अब की डाल भरपूर थी, परंतु दरिद्रता और धरोहर में वही संबंध जो मांस और कुत्ते में। इस कन्या का भी गौना ना हुआ था कि माधव पर दो साल के बकाया लगन का वारंट आ पहुंचा। कन्या के गहनों गिरो रखे गए, गला छूटा। चंपा इसी समय की ताक में थी। तुरंत नए नातोदारों को सूचना दे दी, तुम लोग बेसुध बैठे हो और यहाँ गहनों का सफाया हुआ जाता है। दूसरे दिन एक नाई और दो ब्राह्मण माधव के दरवाजे पर आकर बैठ गए। बेचारे के गले में फांसी पड़ गई। रुपए कहाँ से आवे, न जमीन न जायदाद न बाग न बगीचा। रहा विश्वास वह तो कब का उठ चुका। अब यदि कोई संपत्ति थी तो केवल वही दो कोठरियां जिसमें उसने अपनी सारी आयु बिताई थी और उसका कोई ग्राहक ना था। विलंब से नाक कटी जाती थी। विवश होकर केदार के पास आया और आंखों में आंसू भरे बोला, भैया इस समय मैं बड़े संकट में हूँ, मेरी सहायता करो। केदार ने उत्तर दिया, मधु आजकल तो मैं भी तंग हो रहा हूँ, तुमसे सच कहता हूँ। चंपा अधिकारपूर्ण स्वर से बोली, अरे तो क्या इनके लिए भी तंग हो रहे हो? अलग भोजन करने से क्या इज्जत अलग हो जाएगी? केदार ने स्त्री की ओर कनखियों से ताक कर कहा, नहीं नहीं, मेरा तो यह प्रयोजन नहीं था, हाथ तंग है तो क्या, कोई ना कोई प्रबंध तो किया ही जाएगा। चंपा ने माधव से पूछा, पाँच बीस से कुछ ऊपर ही पर होंगे ना, गहने रखे थे ना? माधव ने उत्तर दिया, हाँ, ब्याज सहित कोई सवा सौ रुपये होते हैं। केदार रामायण पढ़ रहे थे, फिर पढ़ने में लग गए। चंपा ने तत्व की बातचीत शुरू की। रुपया बहुत है, हमारे पास होता तो कोई बात न थी, परंतु हमें भी तो दूसरों से दिलाना पड़ेगा, और महाजन बिना कुछ लिखाए पढ़ाए रुपया देते नहीं। माधव ने सोचा, यदि मेरे पास कुछ लिखाने पढ़ाने को होता तो क्या महाजन मर गए थे, तुम्हारे दरवाजे पर क्यों आता? बोला, लिखने पढ़ने को मेरे पास है ही क्या, जो कुछ जगह जायदाद है वह यही घर है। केदार और चंपा ने एक दूसरे को मर्म भेदी नयनों से देखा और मन ही मन कहा, क्या आज आज सचमुच जीवन की प्यारी अभिलाषाएं पूरी होंगी? परंतु हृदय की यह उमंग मुंह तक आते आते गंभीर रूप धारण कर गई। चंपा बड़ी गंभीरता से बोली, घर पर तो कोई महाजन कदाचित ही रुपया दे, शहर शहर हो तो कुछ किराया ही आवे, पर गंवाई में तो कोई सेंत में रहने वाला भी नहीं, फिर साजे की चीज ठहरी। केदार डरे कि कहीं चंपा को कठोरता की कठोरता से खेल ना बिगड़ जाए। बोले, एक महाजन से मेरी जान पहचान है, वह कदाचित कहने सुनने में आ जाएगा। चंपा ने गर्दन हिलाकर इस युक्ति की सराहना की और बोली, पर दो तीन बीस से अधिक मिलना कठिन है। केदार ने जान पर खेलकर कहा, अरे बहुत दबाने पर चार बीस हो जाएंगे और क्या। अब की चंपा ने तीव्र दृष्टि से केदार को देखा, अनमनी सी होकर बोली, महाजन ऐसे अंधे नहीं होते। माधव अपने भाई भावज के इस गुप्त रहस्य को कुछ कुछ समझता था, पर वह चकित था कि इन्हें इतनी बुद्धि कहाँ से मिल गई। बोला, और रुपए कहाँ से आवेंगे? चंपा ने चिढ़कर कहा, और रुपयों के लिए फिक्र करो, सवा सौ रुपये इन दो कोठरियों के इस जन्म में कोई ना देगा। चार बीस चाहो तो एक महाजन से दिलवा दो, लिखा पढ़ी कर लो। माधव इन रहस्यमय बातों से सशंक हो गया। उसे भय हुआ कि यह लोग मेरे साथ कोई गहरी चाल चल रहे हैं। दृढ़ता के साथ अड़कर बोला, और कौन सी फिक्र करूं, गहने होते तो कहता लाओ रख दूं, यहाँ तो कच्चा सूद भी नहीं है। जब बदनाम हुए तो क्या दस के लिए क्या पचास के लिए, दोनों एक ही बात है। यदि घर बेचकर मेरा नाम रह जाए तो यहाँ तक तो स्वीकार है, परंतु घर भी बेचूं और उस पर प्रतिष्ठा भी धूल में मिले, ऐसा मैं ना करूँगा। केवल नाम का ध्यान है, नहीं तो एक बार नहीं कर जाऊं तो मेरा कोई क्या कर लेगा। और सच पूछो तो मुझे अपने नाम की कोई चिंता नहीं, मुझे कौन जानता है, संसार तो भैया पर ही ना हंसेगा।
केदार का मुंह सूख गया और चंपा भी चकरा गई। वह बड़ी चतुर, वाक्य निपुण रमणी थी। उसे माधव जैसे गंवार से ऐसी दृढ़ता की आशा ना थी। उसकी ओर आदर से देखकर बोली, लालू कभी कभी तुम भी लड़कों की बातें करते हो। भला इस झोपड़ी पर कौन सौ रुपये निकाल कर देगा? तुम सवा सौ के बदले सौ ही दिलाओ। मैं आज ही अपना हिस्सा बेचती हूँ, उतना ही मेरा भी तो है। घर पर तो तुमको वही चार बीस मिलेंगे। हाँ, और रुपयों का प्रबंध हम आप कर देंगे। इज्जत हमारी तुम्हारी एक ही है, वह ना जाने पाए। वह रुपया अलग खाते में चढ़ा लिया जाएगा। माधव की इच्छाएं पूरी हुई। उसने मैदान मार लिया। सोचने लगा, मुझे तो रुपये से काम है, चाहे एक नहीं दस खाते में चढ़ा लो। रहा मकान, वह जीते जी तो नहीं छोड़ने का, प्रसन्न होकर चलो। उसके जाने के बाद केदार और चंपा ने कपट भेष त्याग दिया और बड़ी देर तक एक दूसरे को इस कड़े सौदे का दोषी सिद्ध करने की चेष्टा करते रहे। अंत में मन को इस तरह संतोष दिया कि भोजन बहुत मधुर नहीं, किंतु भर कटौत तो है। घर हाथ देखेंगे कि श्यामा रानी इस घर में कैसे राज करती हैं। केदार के दरवाजे पर दो बैल खड़े हैं। इनमें कितनी संग शक्ति, कितनी मित्रता और कितना प्रेम है। दोनों एक ही जुए में चलते हैं, बस इनमें इतना ही नाता है। किंतु अभी कुछ दिन हुए जब इनमें से एक चंपा के मैके मंगनी गया था तो दूसरे ने तीन तीन तक नांद में मुंह नहीं डाला। परंतु शोक, एक गोद में खेले भाई, एक छाती से दूध पीने वाले आज इतने बेगाने हो गए कि एक घर में रहना भी नहीं चाहते। प्रातःकाल था। केदार के द्वार पर गांव के मुखिया और नंबरदार विराजमान थे। मुंशी दाता दयाल अभिमान से चारपाई पर बैठे रेहन का मसविदा तैयार करने में लगे थे। बार बार कलम बनाते और बार बार खत रखते, पर खत की शान न सुधरती थी। केदार का मुख अरविंद विकसित था और चंपा फूली नहीं समाती थी। माधव कुमलाया हुआ और मिलान था। मुखिया ने कहा, भाई ऐसा हित ना भाई ऐसा शत्रु। केदार ने छोटे भाई की लाज रख ली। नंबरदार ने अनुमोदन किया, भाई हो तो ऐसा हो। मुख्तार ने कहा, भाई सपूतों का यही काम है। दाता दयाल ने कहा, रेहन लिखने वाले का नाम? बड़े भाई बोले, माधव वल्द शिवदत्त। और लिखाने वाले का? और केदार वल्द शिवदत्त। माधव ने बड़े भाई की ओर चकित होकर देखा, आंखें डबडबाईं। केदार उसकी ओर देख ना सका। नंबरदार, मुखिया और मुख्तार भी विस्मित हुए। क्या केदार खुद ही रुपया दे रहा है? बातचीत तो किसी साहूकार की थी। जब घर ही में रुपया मौजूद है तो इस इस रहननामे की क्या आवश्यकता? भाई भाई में इतना अविश्वास? अरे राम राम, क्या माधव अस्सी रुपये का भी महंगा है? और यदि दबा ही बैठता तो क्या रुपया पानी में चले जाते? सभी की आंखें स्वयं द्वारा परस्पर बातें करने लगी। मानो आश्चर्य की अथाह नदी में नौकाएं डगमगाने लगी। श्यामा दरवाजे की चौखट पर खड़ी थी। वह सदा केदार की प्रतिष्ठा करती थी, परंतु आज केवल लोक रीति ने उसे अपने जेठ को आड़े हाथों लेने से रोका।
बूढ़ी अम्मा ने सुना तो सूखी नदी उमड़ आई। उसने एक बार आकाश की ओर देखा और माथा ठोक लिया। अब उसे उस दिन का स्मरण हुआ जब ऐसा ही सुहावना सुनहरा प्रभात था और दो प्यारे प्यारे बच्चे उसके गोद में बैठे हुए उछल कूद कर दूध रोटी खाते थे। उस समय माता के नेत्रों में कितना अभिमान था, हृदय में कितनी उमंग और कितना उत्साह। परंतु आज, आह, आज नैनों में लज्जा, हृदय में शोक संताप। उसने पृथ्वी की ओर देखकर कातर स्वर में कहा, हे नारायण, क्या ऐसे पुत्रों को मेरी ही कोख से जन्म लेना था?